किसान भाइयों, अब नई गेहूँ की किस्में तो हर किसान भाई को नहीं मिल पाती हैं और उनको बुआई अगर करना चाहते हैं तो आपको पूरा सीड्स जितने खेती में आप बुआई करना चाहते हैं उतना नहीं मिल पाता। एक सीमित सीड्स मिलता है जिसकी बुआई आप इस साल करोगे तो अगले साल जो तैयार होगा तब बुआई कर सकते हो। तो उन किस्मों की बुआई अगर करना है तो आपको कुछ इंतज़ार, कुछ वेट करना पड़ता है, उसी के, उसके बाद ही नई किस्मों को आप ज़्यादा सीड्स तैयार करके और नेक्स्ट ईयर बुआई कर पाते हैं। तो जो किसान भाई पिछले साल कुछ सीड्स थे और उसके पहले निकले थे, अगर उनकी बुआई कर रहे हैं तो उनके पास तो विकल्प है कि उनके पास एक दो साल पुरानी किस्में हैं, लेकिन अगर आप बुआई नई किस्मों की नहीं कर पाते हैं, आज हम कुल दस किस्मों को इस वीडियो में शामिल कर रहे हैं। अब जो ये दस किस्में हैं वो अलग अलग किसान भाइयों के लिए हैं, क्योंकि कुछ किसान भाई अक्टूबर के लास्ट में बुआई करना चालू कर देते हैं गेहूँ की, तो कुछ बुआई करते हैं किसान भाई जो जनवरी महीना का पहला पखवाड़ा होता है उस टाइम तक बुआई करते हैं। तो अगर जो शुरुआत में नवंबर की शुरुआत में बुआई करने वाली किस्म है, इसकी आप लेट बुआई करोगे तो पैदावार नहीं मिलेगी। तो इसलिए अलग अलग टाइम पर बुआई करने वाली जो किस्में हैं उसको हम इस वीडियो में शामिल कर रहे हैं। जो टाइम आपके पास खेत खाली हो उस टाइम पर बुआई करें तो उस वैरायटी का चयन करना आपको आसान हो जाएगा, जिससे आप अच्छी पैदावार ले पाएंगे। पहली किस्म दोस्तों जी डब्ल्यू तीन सौ बाईस है और इसकी बुआई आप भारत के उन सभी राज्यों में कर सकते हैं जहां पर गेहूं की खेती की जाती है, क्योंकि अगर आप इसकी बुआई करते हैं तो दोस्तों इसमें रोग बीमारियां कम लगती हैं। बाकी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में ये सबसे ज़्यादा बुआई की जाती है, खासतौर से MP में इसकी सबसे अधिक बुआई होती है। उसके बाद उत्तर प्रदेश और दूसरे राज्यों में भी बुआई होती है। 115 से 120 दिन में पककर तैयार होती है, तो आप इसकी बुआई लेट भी कर सकते हैं। तीन से चार सिंचाइयाँ करने की आवश्यकता पड़ेगी। उत्पादन के मामले में यदि कहा जाए तो दोस्तों 60 से बासठ कुंतल आपको अधिकतम उत्पादन इस वैरायटी से मिल जाता है। औसतन यदि हम एकड़ की बात करें तो 24 कुंतल 25 कुंतल के आसपास आपको एक एकड़ में ये वैरायटी लगभग पैदावार दे देती है। पौधा काफ़ी मजबूत होता है, तना मजबूत होता है, अच्छी बालियां निकलती हैं, ठोस दाने होते हैं, जिसके कारण उत्पादन आपको अच्छा मिलता है और फसल गिरती नहीं है। खासतौर से जब गिर जाती है फसल तो कितनी भी अच्छी पैदावार देने वाली हो उसको किसान भाई पसंद नहीं करते हैं। तो उन सभी किस्मों को बता रहे हैं जिनकी तना मजबूत होता है, फसल बहुत कम गिरती है, नहीं गिरती है। सेकंड वैरायटी ये भी दोस्तों जबलपुर में तैयार की गई है और मध्य प्रदेश की नंबर वन किस्म बनी हुई है, क्योंकि मध्य प्रदेश में इस किस्म की बुआई करके किसान भाई तीस बत्तीस कुंतल तक भी एक एकड़ में पैदावार ले चुके हैं। हाँ दोस्तों, नाम यदि आप MP के रहने वाले हों तो पहले से ही समझ गए होंगे, पूसा तेजस सत्तासी उनसठ। तो पूसा तेजस सत्तासी उनसठ जो वैरायटी है काफ़ी अच्छी वैरायटी है और इस वैरायटी की खास बात यह है क्योंकि ये थोड़ा जल्दी पककर तैयार हो जाती है, 110 दिन में ही मात्र पककर तैयार हो जाती है और पौधा काफ़ी मजबूत होता है, तना सीधा खड़ा रहता है, लंबी बाली निकलती है, दाने काफ़ी ज़्यादा होते हैं और 70 कुंतल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन मिल जाता है, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बता दिया।
तीन से चार सिंचाइयाँ इसकी बुआई करने पर आवश्यकता पड़ेगी। तो यदि आप मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं तो आपकी ये फेवरेट किस्म हो सकती है, अच्छी पैदावार भी मिल जाएगी। अगर आप दूसरे राज्यों के रहने वाले हैं जैसे UP आदि के, तो इस क्षेत्र में भी बुआई कर सकते हैं। थोड़ा उत्पादन में शायद फ़र्क आए, लेकिन फिर भी ये आपको शानदार पैदावार दे देगी। उत्तर प्रदेश में यदि आप रहने वाले हो तो दिसंबर के लास्ट तक भी इस किस्म को आप बुआई कर सकते हैं। फिर भी दोस्तों उत्पादन के मामले में कम पैदावार नहीं देगी। अब हम अगली वैरायटी की बात करते हैं जी डब्ल्यू दो सौ तिहत्तर। दोस्तों इसमें तीन से चार सिंचाइयाँ करने की ज़रूरत पड़ेगी। साठ से पैंसठ कुंतल तक अधिकतम उत्पादन ये वैरायटी दे देती है। 110 से 115 दिन में पककर तैयार हो जाती है और काफ़ी अच्छी मजबूत तने होते हैं। काफ़ी शानदार उत्पादन के साथ साथ तीन से चार सिंचाइयाँ करने की ज़रूरत पड़ेगी। रोग बीमारियाँ बहुत कम इस वैरायटी में देखने को मिलेंगी। अब कुछ प्राइवेट कंपनियों के सीड्स हैं जैसे श्री राम एक सौ ग्यारह। श्री राम एक सौ ग्यारह एकलौती ऐसी किस्म है जिसकी बुआई अगर बंजर भूमि है तो उस भूमि में भी आप इसकी बुआई कर सकते हैं, वहाँ पर भी ये सर्वाइव कर लेती है और उत्पादन आदि हो जाता है। लेकिन यदि आप अच्छी मिट्टी में बुआई करते हैं तो 75 से 80 कुंतल तक हाई यील्ड इसकी होती है। एकड़ में 30 कुंतल तक इस वैरायटी से उत्पादन मिल जाता है। बाकी दोस्तों ये बहुत लेट भी बुआई की जा सकती है क्योंकि मात्र 105 दिन में तैयार होती है। तो अगर आप जनवरी के पहले पखवाड़े तक भी बुआई कर देते हैं तब भी इस वैरायटी से पैदावार ली जा सकती है। अब इतना लेट बुआई करोगे तो इतनी शानदार पैदावार नहीं मिलने वाली है, लेकिन फिर भी 18-20 कुंतल एक एकड़ में पैदावार तो आपको ये वैरायटी दे देगी। मध्यम ऊंचाई का पौधा होता है इसलिए तना काफ़ी मजबूत होता है, गिरता आदि नहीं है, जिसके कारण ये वैरायटी भी आज काफ़ी फेमस UP और MP में बनी हुई है। अगली किस्म है एच डी सत्तासी अट्ठाईस पूसा मालवी। थोड़ी पुरानी किस्म है दोस्तों, इसमें रोग बीमारियां ज़्यादा लगते हैं, लेकिन अगर आप इसकी बुआई करना पसंद करते हैं क्योंकि गेहूं इसका काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है, पचपन कुंतल तक आपको एक हेक्टेयर में उत्पादन मिलता है। तीन से चार सिंचाइयाँ करने की ज़रूरत पड़ती है। मध्य दिसंबर तक अगर आप बुआई करना चाहते हैं तो इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। रोग बीमारियां थोड़ा जो तो ज़्यादा लगते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखकर ही इस वैरायटी की बुआई करना है। मेरा मानना है कि अगर दूसरी वैरायटियाँ मिल जाती हैं तो उसकी बुआई कर सकते हो। दूसरी वैरायटी में जैसे उन्नत एच डी उनतीस सड़सठ आ गई है, उन्नत डी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास, ये उन्नत किस्में, पुरानी किस्मों को थोड़ा अपग्रेड कर दिया गया, तो इसकी जगह पर आप इन वैरायटियों की बुआई करेंगे तो पकने की टाइमिंग जो है सेम है और उत्पादन लगभग आपको सेम मिल जाएगा, क्योंकि एक एकड़ में 25-26 कुंतल आपको इन वैरायटियों से भी पैदावार मिल जाएगी और इससे जो है आपको 20-22 कुंतल तक पैदावार मिलेगी। तो इससे बेहतर है कि आप नई किस्मों की बुआई करें जिससे रोग बीमारियां भी नहीं लगेंगी। नेक्स्ट वैरायटी है बत्तीस अट्ठानवे यानी एच डी बत्तीस अट्ठानवे। इसको नई वैरायटी में ही शामिल किया जा सकता है क्योंकि अभी जल्दी में ही लॉन्च की गई है और थोड़ा इसमें एक नेगेटिव पॉइंट है जो अभी तक मैंने वैरायटी बताई है उनसे काफ़ी कम उत्पादन इसका मिलता है, क्योंकि 103 दिन में यानी 100 दिन में ऐसी वैरायटी है जो पककर तैयार हो जाती है, इसलिए आपको 44 कुंतल प्रति हेक्टेयर उत्पादन मिलता है, यानी 18-20 कुंतल तक आपको एक एकड़ में लगभग उत्पादन मिल जाता है। तो लेट बुआई के लिए अच्छी है, अगर आप जनवरी के पहले पखवाड़े तक बुआई कर देते हैं तब भी इस वैरायटी से आप उत्पादन ले पाएंगे। बाकी तीन से चार सिंचाइयां करने की ज़रूरत पड़ेगी। अच्छी पैदावार दोस्तों लेट के मामले में है। बाकी जल्दी बुआई करने के लिए दोस्तों वैरायटी आप इग्नोर कर सकते हैं। नेक्स्ट वैरायटी है श्रीराम तीन सौ तीन, थोड़ा लंबा टाइम लेती है, एक सौ पचास से पचपन दिन का टाइम लेती है, लेकिन तना काफ़ी मजबूत होता है, पैदावार काफ़ी अच्छी मिलती है। बत्तीस कुंतल तक भी किसान भाई इस वैरायटी की बुआई करके पैदावार ले चुके हैं, लेकिन सामान्य पैदावार अट्ठाईस तीस कुंतल तक आपको मिल जाएगी, क्योंकि अधिकतम जो है उत्पादन इस वैरायटी से इक्यासी कुंतल तक मिल जाता है। और सभी प्रकार के रतुआ रोग की ये प्रतिरोधी किस्म है और इसको किसान भाई काफ़ी ज़्यादा बुआई करना पसंद भी करते हैं, क्योंकि शानदार गेहूं की क्वालिटी इससे मिलती है, तो इसको भी आप बुआई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैरायटी है जे डब्ल्यू ग्यारह बयालीस। इस वैरायटी के बारे में दोस्तों बात करें तो ये पचास से पचपन कुंतल तक आपको एक हेक्टेयर में उत्पादन दे देती है। भारत के सभी गेहूं राज्यों में बुआई की जा सकती है। एक सौ दस से पंद्रह दिन में तैयार हो जाती है, तो इसको लेट यानी दिसंबर के लास्ट तक भी बुआई किया जा सकता है और दो से तीन सिंचाइयाँ करने की आवश्यकता पड़ेगी। तना काफ़ी मजबूत होता है, इसलिए गिरती नहीं है। नेक्स्ट वैरायटी है चौरासी एच आई चौरासी अट्ठानवे। एच आई चौरासी अट्ठानवे ये भी जबलपुर कृषि विश्वविद्यालय द्वारा वैरायटी निकाली गई है। मध्य प्रदेश में काफ़ी किसान भाइयों की पसंद है। इसकी वैरायटी की अलग अलग क्षेत्रों में उत्पादन में काफ़ी दोस्तों उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। कहीं पर अधिकतम उत्पादन पचपन कुंतल तो कहीं पर सतहत्तर कुंतल तक इसका अधिकतम उत्पादन बताया गया है। बाकी पच्चीस से तीस कुंतल के आसपास आपको एक एकड़ में इस वैरायटी की बुआई करने पर मिल जाता है। एक सौ पच्चीस से तीस दिन में तक तैयार होती है, तो मध्य दिसंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं और मध्य दिसंबर तक अगर बुआई करेंगे तो ये शानदार पैदावार दे देती है। जे डब्ल्यू बारह जीरो एक, अगर हम इस लास्ट वैरायटी के बारे में बात करें तो ये भी दोस्तों जबलपुर कृषि विश्वविद्यालय द्वारा ही निकाली गई किस्म है और इस वैरायटी से अधिकतम उत्पादन पचपन कुंतल तक मिल जाता है। एच आई उनसठ अट्ठानबे और ये जो वैरायटी है दोनों एक समय में पककर तैयार होती हैं और लगभग दोनों का उत्पादन भी एक जैसा मिलता है। नई किस्म है, रोग बीमारियां नहीं लगती हैं, तना मजबूत होता है, इसलिए फसल गिरती नहीं है। बाकी शानदार गुणवत्ता आपको इन सभी वैरायटियों से मिल जाएगी। अब दोस्तों ये दस वैरायटियां हैं, दस वैरायटियों में से जो भी वैरायटी आपको पसंद आए उसको आप लगा सकते हैं। अगर आप इसके बारे में विस्तार से और डिटेल चाहते हैं तो आप वैरायटी का नाम बताइएगा, हम उस पर अलग से पूरी जानकारी आपको। आज की वीडियो इतनी ही, मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।